दिल्ली का एक बड़ा चौंकाने वाला सच आज आपको दिखाने जा रहे हैं। दिल्ली में बड़े अस्पताल का सच। सरकारी अस्पताल के बाहर 45 डिग्री की गर्मी में सड़क पर पड़े हैं बेबस मरीज। ये देखिए पहला मरीज। स्वास्थ्य मंत्री जी देखिए अस्पताल के बाहर पड़ा दूसरा मरीज। और यहां ठीक अस्पताल के बाहर पड़ा हुआ है तीसरा मरीज। पहले मरीज के शरीर पर एक भी कपड़ा नहीं था। दूसरे मरीज को पीलिया है, उठ नहीं पा रहा था, यह भी लाचार अस्पताल के बाहर पड़ा मिला। तीसरे मरीज की हालत और ज्यादा खराब थी। इसका एक पैर टूटा हुआ है, पैर में प्लास्टर है, लेकिन वो भी टूटा हुआ, हिल नहीं पा रहा था, लेटा हुआ था, लेकिन अस्पताल से लेने उसे कोई नहीं आया। दवा तो छोड़िए, एक एक बूंद पानी के लिए तरस रहे हैं दिल्ली के बड़े सरकारी अस्पताल के बाहर मरीज। जिस देश में तीस हजार करोड़ रुपए हर साल स्वास्थ्य के नाम पर खर्च किए जाते हैं, उस देश की राजधानी में अस्पताल के बाहर मरीज तड़प तड़प कर मरने के लिए मजबूर हैं। इस अस्पताल के अंदर करोड़ों रुपए के इलाज का सामान पड़ा है, लेकिन ये मरीज इलाज के अभाव में तड़प रहा है। तस्वीरें हैरान करने वाली हैं, मंजर दिल दहला देने वाला है। कुछ वीडियो ऐसे हैं जो आपको विचलित कर सकते हैं। दिल्ली के एक बड़े अस्पताल की हकीकत चौंकाने वाली है।
तो दिल्ली के एक बड़े सरकारी अस्पताल राम मनोहर लोहिया के सामने आज जो तस्वीर देखने को मिली, वो तस्वीरें देखकर आंखें थर्रा गईं। कोई उम्मीद भी नहीं कर सकता कि इतने बड़े अस्पताल के सामने इलाज के लिए तड़पते तरसते मरीज दिखेंगे। वो अस्पताल जो वीआईपी इलाके में है, जो प्रधानमंत्री ऑफिस से सिर्फ तीन किलोमीटर की दूरी पर है, जहां दिल्ली के बड़े-बड़े नेता इलाज करवाने आते हैं, उस अस्पताल की सड़क पर पड़े होंगे इस तरीके से मरीज। तीन मरीज जिनकी हालत बहुत गंभीर थी, जिनको इलाज की सबसे ज्यादा जरूरत थी, उन्हें राम मनोहर लोहिया अस्पताल ने मरने के लिए इस तरह से 45-46 डिग्री का जब अटैक हो रहा है गर्मी का, बाहर सड़क पर मरने के लिए यूं छोड़ दिया।
RML अस्पताल के बाहर पड़े पहले मरीज की दर्दनाक तस्वीर आपको दिखाते हैं। इसके शरीर पर एक भी कपड़ा नहीं है, एक पट्टी इसके शरीर पर लिपटी है। इस मरीज का नाम पता भी नहीं मालूम। राह चलते लोगों के मुताबिक इस मरीज को RML अस्पताल प्रशासन ने ही बाहर फेंकवा दिया। जिन लोगों ने इस मरीज को देखा उनके मुताबिक आज सुबह करीब आठ बजे अस्पताल के ही वार्ड बॉय स्ट्रेचर पर इस मरीज को लेकर आए और इसे सड़क पर फेंक कर चले गए। ये मरीज अस्पताल में भर्ती था, इसकी गवाह है इसके हाथ पर बंधी ये पट्टियां। पट्टी पर एमएलसी की चिट, यानी डॉक्टर इस मरीज की जांच कर चुके हैं।
मैं इस वक्त RML अस्पताल के बाहर खड़ा हूं और आप देख रहे हैं यहाँ पे एक मरीज यहाँ हमारे सामने पड़ा हुआ है और अस्पताल के बाहर एकदम दयनीय स्थिति में ये मरीज यहाँ पे पड़ा हुआ है। सुबह से ये मरीज यहाँ पे पड़ा हुआ है और इसके अस्पताल के बाहर ही फेंक के जो जो वार्ड बॉयज़ हैं वो फेंक के यहाँ से चले गए। ऐसा यहाँ पे जो चश्मदीद जो लोग हैं यहाँ पे उनका ये कहना है। आप यहाँ पे मौजूद थे, आपका नाम?
मेरा नाम घनश्याम दत्त भारद्वाज है।
जी।
मैं सुबेरे अपना नाइट ड्यूटी करके यहाँ आ रहा था, तब मैंने यहाँ गाड़ी खड़ी करके देखा कि वो स्ट्रेचर से इनको इस इधर इसको इस जगह पर यहाँ पर उसको फेंका है।
आइए।
पुलिस को मैंने जैसे ही फ़ोन किया है, पुलिस यहाँ पर दस मिनट में पहुँच गई है।
अच्छा।
पुलिस यहाँ दस मिनट में पहुँच गई है, लेकिन देखने वाली बात यह है कि एक सरकारी अस्पताल से स्ट्रेचर पर मरीज को लाया जाता है और बाहर फेंक दिया जाता है, और यहाँ के जो पुलिस पुलिसकर्मी हैं या जो भी स्टाफ है वो एकदम मतलब अपनी ड्यूटी के प्रति लापरवाह है।
जी। जी। अच्छा। नहीं, ये कितने बजे का ये मामला है ये?
ये सुबह आठ बजे का मामला है।
क्या आपने अंदर बात करी RML में जाके आपने बात करी थी?
हाँ, मैंने बात की थी, मैं स्टाफ तक गया था। मैं जहाँ पे एडमिट होते हैं वहाँ पे गया पहले। मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा इस तरह से एक पेशेंट है, कुछ हो सकता है उसका? तो उन्होंने बोला कि इमरजेंसी में जाओ आप, डॉक्टर इमरजेंसी में जो बैठते हैं उनके पास जाओ। मैं उनके पास गया, उन्होंने रेफरेंस दिया कि आप जो वार्डर होते हैं, जो, जो वार्ड बॉय वगैरह होते हैं, उनको बोल दो वो लेके आएंगे। मैं उनके पास गया, उन्होंने कहा कि ये हमारा मामला नहीं है, अगर हॉस्पिटल में होता तो हम उठा के ले आते इसको, आप पुलिस के पास जाओ। मैं पुलिस के पास गया, पुलिस वालों ने मेरे को कहा कि हॉस्पिटल के कर्मचारियों ने इसे बाहर फेंका है और इसके अलावा अगर आप इसकी मदद करोगे तो आपको उसके साथ रहना पड़ेगा।
अच्छा, तो मतलब अस्पताल खुद जिम्मेदारी नहीं उठा रहा है।
अगर मैं नहीं।
तो जिस तरीके से अभी यहाँ पे जो मौजूद लोग हैं जिन्होंने इस मरीज़ की मदद करने की कोशिश करी, जो अभी-अभी एक बहुत ही दयनीय स्थिति में था, तापमान दिल्ली का वैसे ही बहुत ज़्यादा है, इस समय गर्मी अपने चरम पर है और ऐसी हालत हो गई थी उसकी। आपने अभी उसको देखा यहाँ पे किस दयनीय स्थिति में वो यहाँ पे पड़ा हुआ था। आ, पुलिस को फ़ोन किया गया, यहाँ पे पीसीआर है, पीसीआर उसे उठा के अभी ले गई है और देखते हैं आगे अभी इसके आगे क्या होता है।
हमारे संवाददाता अभिषेक उपाध्याय को खबर मिली कि RML अस्पताल के सामने कुछ मरीज खुले आसमान के नीचे पड़े हैं। सूचना मिलते ही IndiaTV के दूसरे संवाददाता वर्णित गुप्ता मौके पर पहुंचे। अस्पताल के बाहर की तस्वीर देखकर दिल कांप गया। शुक्र है दिल्ली के उन लोगों का जिन्होंने इस बेहाल मरीज को पानी पिलाया।
दिल्ली पुलिस को जब फोन किया गया तो पीसीआर भी वक्त पर आ गई। दो पुलिसकर्मियों ने मरीज को उठाया और अस्पताल लेकर गई। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये कि RML अस्पताल ने अपने गेट के ठीक सामने पड़े मरीजों के लिए आंखें क्यों बंद कर ली? क्या इस मरीज को अस्पताल में भर्ती नहीं किया जा सकता?
अस्पताल होते हैं लोगों का इलाज करने के लिए, लेकिन या जब अस्पताल इस तरीके से सलूक करे तो उसका फिर क्या हाल होगा उस मरीज का। हम आपको दिखा रहे हैं, ये एक तस्वीर हमने आपको दिखाई और वो तस्वीर जिसको देखकर कोई भी निशब्द हो जाए, जो जिसको देखकर कोई भी लाजवाब हो जाए। दो और केस स्टडीज हमारे पास हैं, वो भी हम आपको दिखाएंगे, इस पर चर्चा भी करेंगे। हमारे साथ हैं पूर्व महिला बाल कल्याण विकास मंत्री और कांग्रेस की नेता कृष्णा तीरथ जी हमारे साथ हैं और centre for health and social justice के डॉक्टर अभिजीत दास हमारे साथ हैं। साथ ही दिल्ली से हमारे साथ हमारे संवाददाता वर्णित गुप्ता मौजूद हैं, RML अस्पताल में ही मौजूद हैं। एक चश्मदीद भी उनके साथ हैं। वर्णित, पहले यह बताइएगा, जो चश्मदीद हैं उन्होंने क्या देखा, किस तरीके से गार्ड, अस्पताल का गार्ड बाहर मरीजों को फेंक जाता है इलाज का, जिनको इलाज की जरूरत होती है, और इस तरीके से उन्हें मरने के लिए छोड़ जाता है। देखा क्या उन्होंने?
देखिए, सबसे पहले अबुल मैं आपको बताऊं, तीन मरीज मैंने आज अपनी आंखों के सामने देखे। बहुत ही ज़्यादा कह सकते हैं दयनीय स्थिति थी उनकी, बहुत ही ख़राब स्थिति में वो बाहर रोड पे निर्वस्त्र पड़े हुए थे। हालत इतनी ज़्यादा ख़राब थी, इतनी ज़्यादा गर्मी हो रही थी कि मैं आपको बता नहीं सकता, और वो निर्वस्त्र पड़े हुए थे। मैं दाद देना चाहूँगा यहाँ के जो लोकल लोग हैं और जो यहाँ के जो आसपास के जो लोग हैं, उन्होंने उनकी संवेदनशीलता को मैं दाद देना चाहूँगा। बहुत ज़्यादा इंसानियत बतौर इंसान उन्होंने उस जो यहाँ पे जो मरीज पड़े हुए थे उन्हें पहले पानी पिलाया। हमारे साथ खुद एक व्यक्ति यहाँ पे मौजूद है जो कि खुद एक चश्मदीद है, इन्होंने उस व्यक्ति को पानी पिलाया, उससे बातचीत करी, हमें भी संपर्क किया, साथ ही साथ पुलिस को इत्तला की सौ नंबर पे डायल करके, जिसके बाद पीसीआर आके उस उस पेशेंट को ले गई यहाँ से। खुद बात करते हैं इनसे, कितने बजे आपको ये व्यक्ति यहाँ पे जो ये पेशेंट था, कितने बजे आपको यहाँ पे मिला था?
ये तकरीबन सवेरे आठ बजे की बात है। मैं अपना पार्लियामेंट में सर्विस करता हूँ, नाइट शिफ्ट करके मैं इधर से जा रहा था। मैंने देखा इस स्ट्रेचर पर दो वार्ड बॉय एक मरीज को लेकर अंदर जाते हैं और बड़ी निर्दयता से उसको उठा करके और पेड़ के नीचे फेंक करके वो भागने लगते हैं। मैं गाड़ी रोक करके उनको आवाज़ लगाई, लेकिन वो तो ऐसे भागे जैसे या तो बहुत बड़ा मर्डर करके जा रहे हैं या कोई डकैती डाल के जा रहे हैं। तब से मैं कंटिन्यू इस पेशेंट के पास ही था।
लेकिन मैं आपको बता दूं, मैंने खुद अभी RML के एमएस जो मेडिकल सुपरिटेंडेंट हैं डॉक्टर कर, उनसे बात मैंने करी, वो कह रहे हैं कि ऐसा नहीं हो सकता, ऐसी ऐसी नेग्लिजेंसी हमारी तरफ से नहीं हो सकती।
जी
नहीं, उनका कहना बिल्कुल गलत है।
उनका ऐसा कहना है।
अगर उनकी तरफ से नेग्लिजेंसी नहीं होती तो देखिए वो वहाँ पर पेशेंट पड़ा नहीं होता।
वर्णित, हम आपके पास आएंगे।
इवन मैंने
दो और केसेस हैं जिनको हम दिखाना चाहेंगे यहां पर, और RML का जो प्रशासन है वो भी देखे, जो ये कह रहा है कि इस तरीके का नेग्लिजेंस नहीं हो सकता, हो सकता अस्पताल प्रशासन की तरफ से, वो भी जरा आंखें खोलकर देखे इन दो और केस स्टडीज को। पहले मरीज को पुलिस अपनी गाड़ी में बैठाकर अस्पताल के अंदर ही गई थी कि वहां खड़े लोगों ने हमारे संवाददाता को बताया कि चार कदम की दूरी पर एक दूसरा मरीज भी है। पता लगा कि यह दूसरा मरीज RML अस्पताल के बाहर करीब पचास घंटे से ज्यादा से पड़ा हुआ है, लेकिन अस्पताल ने इसे भर्ती नहीं किया, कोई सुध नहीं ली।
पहले मरीज से चंद कदमों की दूरी पर ही दिखा एक और तड़पता हुआ मरीज। इस मरीज का नाम है विनोद। विनोद बुलंदशहर से आया है, इसे पीलिया है। हालत बेहद गंभीर है, लेकिन इसके बावजूद अस्पताल ने विनोद को भर्ती नहीं किया। खुद की जान बचाने के लिए विनोद तड़पता हुआ इस पेड़ के नीचे लेट गया। पानी की बोतल बगल में दबाए हुए है, लेकिन वो भी लगभग खाली है। विनोद इसी हालत में पिछले दो दिन से सड़क पर पड़ा मिला, लेकिन इस मरीज का आरोप है कि RML अस्पताल ने उसे भर्ती नहीं किया।
नाम क्या है आपका?
विनोद।
कितनी देर से आप यहाँ पे पड़े हुए हैं?
ये परसों से पड़ा है जी रात से।
क्या बीमारी क्या है आपको?
पी, पी लिया।
पीलिया है, तो क्या अस्पताल में इलाज नहीं कर रहे हैं?
एडमिट नहीं ले।
देख रहे हैं आप अभी अभी आ, मरीज यहाँ पे अस्पताल के बाहर ही पड़ा हुआ है और पीलिया है इस मरीज को, चल भी नहीं पा रहा है और
स्ट्रेचर में ले जाओ भाई, स्ट्रेचर में ले जाओ। अरे पहले ही वो अधमरा हो रहा है, स्ट्रेचर में लेके जाओ।
सुध बुध में भी नहीं है अपनी। हालत बहुत ख़राब है इस समय।
ये धूप में पड़ा था,
और पुलिस जब यहाँ पे जो मौजूद जो लोग हैं, जब उन्होंने यहाँ पे थोड़ा सा हल्ला किया और बाद में पुलिस को इत्तला किया कि यहाँ पे इस तरह की स्थिति में मरीज़ पड़े हुए हैं, तब पुलिस यहाँ पे पहुँचती है। और आप देख रहे हैं किस तरह से यहाँ पे मरीज़ को उठाने के लिए यहाँ पे ये के मरीज़ यहाँ पे मौजूद है और अभी-अभी पुलिस भी यहाँ पे पहुँची है, पीसीआर पहुँचा है यहाँ पे। अभी यहाँ से देखिए इसमें स्ट्रेचर निकाल के लेके आ रहे हैं। आप देख सकते हैं किस तरह से कितनी बुरी हालत में यहाँ पे कितनी दयनीय स्थिति है इस मरीज़ की। चल नहीं पा रहा है, पहले उठा के ले जाने की कोशिश कर रहे थे चला के, लेकिन नहीं चल पा रहा है, तो अब स्ट्रेचर लेके आएंगे और उसके बाद इसे यहाँ पे ले जाएंगे।
अड़तालीस घंटे से यहीं पड़ा है।
लोग यहाँ पे कह रहे हैं अड़तालीस घंटे से पड़ा है। आपका नाम?
मेरा नाम वीरपाल है, अलीगढ़ से।
आपने देखा इसे यहाँ पे?
हाँ, परसों सुबह से यहाँ पड़ा था। परसों सुबह इसको जब धूप हुई तो हमने दो बंदे थे इलाज कराने बच्चे का, हमने ला के यहाँ लटाया, इसको पानी पिलाया, इसको फिर कोई देखने वाला नहीं मिला यहाँ पे।
अच्छा, तो अभी पानी आनी इनको पिलाया गया तब ये थोड़ी सुध-बुध में आए हैं।
हाँ हाँ, जब थोड़ा ये बोलना शुरू किया है और नहीं बाहरी स्थिति खराब है इसकी तीन दिन से।
अच्छा, अस्पताल प्रशासन एकदम लापरवाह दिखाई दे रहा है इसमें।
हाँ, हमने पूछा था इसको, इसने बोला कि हमको भगा दिया वहाँ से।
ये देखिए अभी मरीज को, इसका नाम विनोद है, विनोद है इसका नाम, इसको पीलिया हुआ है और करीब 48 घंटे से ये बाहर पड़ा हुआ है।
विनोद।
और अब इसे देखिए स्ट्रेचर में लिया जा रहा है और गेट के सामने
गेट के सामने पड़ा है। इसका एटीएम कार्ड सब छीन लिया।
इसका एटीएम कार्ड छीना गया है।
हाँ। छीन लिया है।
जरूर इस समय वो बात करने की स्थिति में नहीं है। अपना नाम उसने बताया और ये बताया कि वो विनोद जो अभी हमारे सामने जो मरीज है इसको भर्ती नहीं किया गया था अस्पताल में। ठीक हम RML अस्पताल के सामने के इमरजेंसी सर्विस है, ये देखिए, अगर आप देखेंगे RML अस्पताल के ठीक गेट के बाहर है, इमरजेंसी गेट है। आप देख रहे हैं यहाँ पे कितनी खराब स्थिति में यहाँ पे वो पड़ा हुआ था मरीज और उसे कोई उठाने भी यहाँ पे नहीं आया था।
IndiaTV के संवाददाता वर्णित गुप्ता ने इस मरीज को बचाने के लिए पीसीआर को फोन किया। पुलिस कुछ ही मिनट में हमारी कॉल के बाद यहाँ पहुँच गई। आखिरकार 48 घंटे से तपती धूप और बिना इलाज के तड़पते विनोद को पुलिस ने हमारी कोशिशों के बाद RML अस्पताल में भर्ती करवा दिया।
कितना ज्यादा जागरूक है सरकार, कितना ज्यादा जागरूक है प्रशासन। देख रहे हैं अभी अभी अंदर ले जाया गया है इसे। अब आशा करते हैं कि अब इस मरीज का इलाज होगा और जो यहाँ पे जो लोग यहाँ पे मौजूद है, दाद देनी होगी इन लोगों की। बहुत बहुत शुक्रिया इन लोगों का। इन लोगों की वजह से लोग ऐसे ऐसे जो मरीज है जिनकी जिनकी कोई सुनवाई नहीं होती है, आज उनकी सुनवाई हो रही है। उन्होंने हमें भी बुलाया, पुलिस को भी बुलाया और मौका रहते ही कुछ लोग हैं हमारे साथ, ये भी भाई साहब हैं हमारे साथ, ये भी यहाँ पे मौजूद थे। इन्हें कहते हैं जागरूक नागरिक, जिनकी वजह से आज एक, एक या दो, अभी जो दो मरीज है शायद दोनों की जान बच जाए।
पहले दो तस्वीरें हमने आपको दिखाई राम मनोहर लोहिया अस्पताल की, किस तरीके से दो मरीजों को बाहर मरने के लिए छोड़ दिया गया। इन मरीजों की हालत ऐसी नहीं थी कि वो बात कर सकें, चल सकें, अपनी बात कह सकें, अपनी जरूरत बता सकें, यहां तक कि वो पानी पीने की स्थिति में भी नहीं थे। हमारे संवाददाता वहां पहुंचे, वहां पर मौजूद लोगों ने उनके मुंह में पानी डाला, तब वो उस स्थिति में आए कि वो कुछ अपनी बात कह सकें। और हमारे साथ पूर्व केंद्रीय मंत्री कृष्णा तीरथ जी हैं, कांग्रेस की नेता हैं। इसके अलावा अभिजीत दास साहब हमारे साथ हैं, जो कि centre for health and social justice से आते हैं और हमारे संवाददाता भी हमारे साथ बने हुए हैं। कृष्णा तीरथ जी, आपका पहला रिएक्शन, आप ये अगर देख रही हैं तस्वीरें काफी हैरान करने वाली हैं और काफी परेशान करने वाली ये तस्वीरें हैं कि आखिर इतना बड़ा अस्पताल ये कैसे कर सकता है।
ये बात ठीक है कि ऐसा हुआ बहुत ही संवेदनशीलता के साथ हमें देश के हर व्यक्ति को, चाहे जैसे मैं आपकी रिपोर्ट पीछे सुन रही थी तो उसमें किसी ने बताया कि जो हमारे कुछ ड्रग एडिक्ट्स आते हैं वो यहाँ पे छोड़ के चले जाते हैं। कुछ ने एक ने जो बताया, भारद्वाज जी को मैं तहे दिल से खुद अभिनंदन करना चाहती हूँ, जो पार्लियामेंट के कर्मचारी रहे जिन्होंने इस हादसे को देखा।
नहीं नहीं, वो उस पर आएंगे, लेकिन ऐसी घटनाएं हो रही हैं।
इसकी वजह क्या है?
मैं आपको उसी बैकग्राउंड में ले जाना चाह रही हूँ। देखिए, बात यह है कि देश में गरीबी है, देश में इलाज करने का पूरा साधन नहीं हो सकता है, ये भी हो सकता है, या कौन कहाँ से आए, क्योंकि ये मैंने आप ही की रिपोर्ट में देखा है, मैंने जाके तो नहीं देखा इसे, लेकिन आपकी इस देखने के साथ मुझे लगा कि ऐसे हालात में हर व्यक्ति को, चाहे वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल हो, चाहे वो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हों, जहाँ भी इस तरह की चीज़ें देखी जाएं और जागरूक हमारा नागरिक इस बात को जाने और सौ नंबर को कॉल करे तो उसको तुरंत उसे भर्ती कर देना चाहिए।
जी कृष्णा तीरथ जी, लेकिन आप कह रही हैं कि साधन नहीं हो सकते हैं, लेकिन एक बड़ा अस्पताल, दिल्ली का एक बड़ा अस्पताल जिसमें बड़े-बड़े नेताओं का, बड़े-बड़े लोगों का इलाज चलता है, वहां पर साधन ना होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। आज हम आपको दिखा रहे हैं दिल्ली के एक बड़े सरकारी अस्पताल का चौंकाने वाला सच, जहां मरीज अस्पताल के बाहर तड़पते हैं इलाज के लिए। आपको हमने दो मरीजों का हाल बताया, अब आपको दिखाते हैं तीसरे मरीज की हालत जो पहले दो मरीजों से भी ज्यादा दर्दनाक थी।
एक नहीं, दो नहीं, IndiaTV को तीन ऐसे मरीज मिले जो RML अस्पताल के बाहर तड़प रहे थे, जिन्हें RML के डॉक्टरों ने मरने के लिए छोड़ दिया। आपको दिखाते हैं तीसरे मरीज की दयनीय तस्वीर। इस मरीज का नाम है राजकुमार। राजकुमार दिल्ली के सब्जी मंडी इलाके का रहने वाला है। राजकुमार के पैर की हड्डी टूटी हुई है, सिर्फ टूटी नहीं हुई, हड्डी गलने लगी है, खून बह रहा है, लेकिन फिर भी ये सड़क पर पड़ा है इलाज के इंतजार में। राजकुमार को भी अस्पताल में भर्ती करने से मना कर दिया गया। वो भी सुबह से इस बड़े सरकारी अस्पताल के बाहर पड़ा हुआ है। उसके पैर पर प्लास्टर तो लगा है, लेकिन वो भी टूट चुका है।
आप देख रहे हैं यहाँ पे हालत क्या बहुत ज़्यादा ख़राब है। आपका नाम क्या है?
राजकुमार।
कहाँ से हैं आप?
यहाँ से क्या नाम है, टेक नगर से।
कहाँ से?
टेक नगर से।
ये कहाँ पड़ता है?
सब्जी मंडी पास।
अच्छा, सब्जी मंडी के पास।
हाँ जी।
क्या हो गया आपको?
हमारे मतलब चोट चोट लग गया था।
अच्छा।
पैर पे।
अच्छा।
और कुछ दिन गलते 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 आज थोड़ा ज़्यादा हो गया।
कितने दिन हो गए आपको?
करीबन तीन चार दिन से वो गल रहा है। अब भाई साहब कहते हैं कि ले जाऊंगा ले जाऊंगा, मैं वैसे रह जाता हूँ।
अच्छा। हाँ।
तो आज इधर भी मैं सवेरे पड़ा रहा।
अच्छा।
हाँ जी।
तो अभी कोई आपकी कोई यहाँ पे अस्पताल से कोई पूछने आया अभी तक?
नहीं, बोल, बोलता है हम लबार पास बिना परमिशन के नहीं उठाते।
बिना परमिशन के नहीं लेंगे?
हाँ।
अच्छा। आप देख रहे हैं इनके पैर की हड्डी टूट चुकी है, अभी भी ये हड्डी जुड़ी नहीं है। आप देख रहे हैं एकदम बहुत ही ख़राब हालत है इस समय, हड्डी जुड़ी नहीं है और अभी भी ये देखिए हड्डी टूटी हुई है। प्रशासन की लापरवाही देखिए, यहाँ पे कोई सुधबुध नहीं है। बगल में ही मैंने अभी देखे सिक्योरिटी गार्ड खड़े हुए हैं वहाँ पे, और वो सिर्फ मुख दर्शक बने वहाँ पे खड़े हुए हैं और देख नहीं रहे हैं कि एक मरीज यहाँ पे पड़ा हुआ है। चाहते तो अपनी तरफ से भी, अपनी तरफ से भी कदम उठा के और वहाँ पे जाके अंदर इनको ले जा सकते थे और इनका इलाज करवा सकते थे। एटलीस्ट फर्स्ट स्टेट नाम की जो एक प्राथमिक उपचार की जो बात होती है, जो प्राथमिक उपचार जो होता है एटलीस्ट वो तो दिलवा ही सकते थे। लेकिन एक मरीज यहाँ पे पड़ा हुआ है और हालत उसकी इतनी ख़राब है कि वो अपनी हालत को बयां भी नहीं कर पा रहा है, ज़बान लड़खड़ा रही है, गर्मी इतनी ज़्यादा हो रही है।
नमस्कार। बाबा बाबा खड़क सिंह मार्ग, बाबा खड़क सिंह मार्ग के बाहर हॉस्पिटल है ये राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल।
आप देख रहे हैं कैसे ये व्यक्ति यहाँ पे पड़ा हुआ हुआ है।
अस्पताल के डॉक्टरों का दिल बेशक पत्थर का हो गया हो, लेकिन दिल्ली की आम जनता का दिल इन तड़पते मरीजों को देखकर पसीज गया। आसपास खड़े लोगों ने राजकुमार को पानी पिलाया, पुलिस को फोन किया। तीन तीन मरीज अस्पताल के गेट पर तड़पते रहे, लेकिन गेट पर खड़े गार्ड को भी एक मरीज नहीं दिखा। जब हमने उससे बात करनी चाहिए तो वो वहां से भाग गया।
ये बता दिए आपने यहाँ पे इस मरीज को कितना देखा है? अभी यहाँ पे पड़ा हुआ था, आपने नहीं देखा? यहाँ पे आप यहीं से गुजरते हैं, आप देखते नहीं है मरीज से? तीन मरीज यहाँ पे, इतने सारे लोगों का मरीज दिख रहे हैं, आपको मरीज नहीं दिख रहे थे? ये देखिए किस तरह से मुंह छुपा के यहाँ पे गार्ड्स भाग रहे हैं।
IndiaTV और जागरूक जनता के चलते इन तीन मरीजों को अस्पताल में भर्ती तो करवा दिया गया, लेकिन अस्पताल प्रशासन ने ऐसे गंभीर मरीजों को भर्ती ना करके जो लापरवाही दिखाई उस पर सरकार को कार्रवाई जरूर करनी चाहिए।
और हमारे साथ महिला, पूर्व महिला बाल विकास कल्याण मंत्री और, और कांग्रेस नेता कृष्णा तीरथ हैं। इसके अलावा centre for health and social justice के डायरेक्टर डॉक्टर अभिजीत दास हमारे साथ हैं। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि एक मुझे याद आ रहा है दिल्ली हाई कोर्ट का एक ऑर्डर जिसमें कहा था कि व्यक्ति का ये फ़र्ज़ नहीं बनता कि वो इलाज के लिए जाए, बल्कि इलाज का ये फ़र्ज़ बनता है कि वो व्यक्ति के पास आए।
जी, आपने सही कहा। यहाँ जो हम देख रहे हैं ये एक दर्दनाक तो है लेकिन होता रहता है, क्योंकि व्यवस्था जो है इसके लिए आज बनी नहीं है। दिल्ली हाई कोर्ट ने एक केस था लक्ष्मी मंडल, ये हाल ही में था, लक्ष्मी मंडल दिल्ली गवर्नमेंट के खिलाफ था और ये प्रेग्नेंट वुमेन महिला थी जिसका बच्चा सड़क पे हो गया था और इसमें हाई कोर्ट ने पूरी तरह करार दी थी कि व्यक्ति कहीं पर भी हो, सड़क पर हो या बच्चा हो रहा, ये बच्चा हो रहा है ये क्योंकि हमारे देश में मातृत्व स्वास्थ्य व्यवस्था है तो ये जिम्मेदारी पूरी तरह सरकार की है और इसमें कॉम्पेंसेशन
जी। जी। लेकिन उस ऑर्डर की तो यहां पर धज्जियां उड़ रही हैं, एक नहीं बल्कि तीन तीन केसेस हमने दिखाए और किन हालात में ये मरीज यहां पर लेटे हुए हैं। छोड़िए सारी बातें, अगर हम लीगल एस्पेक्ट भी ना देखें, लेकिन सबसे बड़ा पहलू जो इंसानियत का पहलू है वो भी यहां पर नजर नहीं आ रहा है।
एकदम। और यहाँ इंसानियत नहीं है। देखिए, नागरिक होने के नाते हमारे देश में कुछ अधिकार होते हैं और स्वास्थ्य का अधिकार जो है सुप्रीम कोर्ट ने बहुत स्पष्ट रूप से करार दिया है कि जीवन का अधिकार का हिस्सा है और इसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि स्वास्थ्य की व्यवस्था करनी जो है, स्वास्थ्य इलाज की व्यवस्था करनी राज्य की जिम्मेदारी है, ये भी स्पष्ट रूप से कह दिया गया है।
जी।
तो यहाँ पे जो सवाल पैदा होता है वो है हॉस्पिटल या व्यक्ति की नहीं
और एक मरीज हम देख रहे हैं जिस पर साफ लिखा है एमएलसी केस है, वो मेडिको मेडिको लीगल केस है वो, और उसको भी अटेंड, उसको उसको बाहर कर दिया।
जी, उसको बाहर उसको बाहर कैसे कर दिया हमें समझ ही में नहीं आता।
जी
अब मान लीजिए कर दिया गया है, उसके ऊपर टिकट है। अब प्रश्न ये है कि इसके लिए जिम्मेदार कौन, शिकायत कहां पे हम दर्ज कर सकते हैं और शिकायत की सुनवाई कौन करेगा।
जी
मान लीजिए कुछ वार्ड बॉय ने, जैसे इन्होंने कहा कि इसके बारे में जो सुपरिंटेंडेंट है उनको सूचना नहीं है, लेकिन कुछ वार्ड बॉय ने इन्होंने बयान दिया ऑन ऑन रिकॉर्ड।
चलिए मेडिकल सुपरिंटेंडेंट का क्या कहना है RML के, ये भी पहले सुन लेते हैं, उसके बाद इस बातचीत को आगे बढ़ाएंगे। अस्पताल की इतनी बड़ी लापरवाही पर हमने बात की अस्पताल के मेडिकल सुपरिंटेंडेंट हेमंत कुमार से। हेमंत कुमार ने क्या कहा, आप भी जरा सुनिए।
ये हनुमान मंदिर जो पास में है ना, लॉट ऑफ ड्रग एडिक्ट्स आते रहते हैं यहाँ पर। वो दे पड़े रहते हैं, उनका they are all destitute, they come OPD में ट्रीटमेंट ले लेते हैं, फिर चले जाते हैं। जब बहुत सीरियस होता है, गिर जाते हैं, फिर उनको एडमिशन हम करते हैं। अगेन एडमिशन करते हैं, अगेन वो लापता, उसको जब ड्रग विड्रॉल सिंड्रोम होता है फिर वो छोड़ के भाग जाते हैं, फिर हनुमान मंदिर चले जाते हैं, वहाँ ड्रग खा के फिर वापस आ जाते हैं। ऐसे तीन चार पेशेंट ऐसे यहीं रोड साइड में, फुटपाथ में आते हैं। इनका डी एडिक्शन क्लिनिक में होना चाहिए। उसको हमारा डी एडिक्शन क्लिनिक भी होता है, साइकेट्री डिपार्टमेंट करते। This patients problem is when they are admitted in the ward, somebody should be there. They don't have anybody.
और कृष्णा तीरथ जी भी हमारे साथ हैं। कृष्णा तीरथ जी, आप इसी बयान का जिक्र कर रही थी, क्या इसको जस्टिफिकेशन कोई कोई जस्टिफाई किया जा सकता है इन अल्फाज में? आप समझती हैं कि ये ये कहना सही है?
देखिए, जस्टिफाई की बात यह है, देखिए बात यह है कि ये कहना सही है गलत, हमारे देश में जो भी बच्चा, जो भी व्यक्ति है, उसकी जिम्मेवारी सरकार की है।
जी।
उसका पालन पोषण करना, उसका इलाज करना, उसे रोजगार देना, उसकी शिक्षा देना, उसकी व्यवस्था करना, रहने की व्यवस्था करना, ये हमारा अपना काम है। अगर कुछ इस तरह से, इसी तरह से सरकार के विभिन्न विभाग हैं, अगर वो मरीज है तो उसे अस्पताल में इलाज होना चाहिए। और ये वाकई संवेदनहीनता है कि अगर किसी मरीज को वहाँ देखा तो किसी को भी एक को अंदर ले जाके अगर वो देते तो उसे एडमिशन चाहिए पूरा।
नहीं नहीं, मेडिकल सुपरिंटेंडेंट ये कह रहे हैं साहब ये तो ड्रग ड्रग एडिक्ट हैं, ये तो इस तरह का इनका ये रोजाना का काम है, ये यहां से इलाज करके आते हैं, हनुमान मंदिर पहुंचते हैं, ड्रग लेते हैं और दोबारा यहां पर आकर पड़ जाते हैं।
अब अगर ड्रग एडिक्ट भी, मेरी बात सुने, अगर अगर वो ड्रग एडिक्ट है तो उसको सुधारना, संभालना भी हमारी जिम्मेवारी है, देश के नागरिक की भी है, सरकार की भी है कि हम उनका ड्रग एडिक्शन जो हमारा एक सेंटर है वहाँ पे उन्हें लेके आए, उनका ये एडिक्शन से उनका इलाज हो और उनका ये आदत छुड़ाई जाए। दूसरा, हमारे देश में एडिक्शन होता क्यों है, हम इस पे मुद्दे पे भी हमें विचार करना चाहिए कि हमें देश के लोगों को संभालना है।
नहीं नहीं, सवाल ड्रग एडिक्शन का नहीं है। अगर वो ड्रग एडिक्ट हैं भी तो मरीज हैं। दूसरी चीज, उनको जो इलाज चाहिए था, एक व्यक्ति की टांग टूटी हुई थी, इसमें इसमें ड्रग एडिक्शन क्या करेगा?
मेरा आ, मैंने दोनों बात आपसे कही है, मैंने दोनों बात आपसे कही।
एक व्यक्ति को पीलिया था, उसमें ड्रग एडिक्शन क्या करेगा?
चलिए, मैं वर्णित गुप्ता हमारे संवाददाता इस वक्त हमारे साथ हैं।
आप इसलिए मैं आपको मेरी पूरी बात,
जी चलिए बताइए कृष्णा तीरथ जी, बताएं अपना अपनी बात पूरी करें।
मेरी मैं पूरी बात बताना चाहती हूँ कि हमारे लोगों को संवेदनशीलता होना चाहिए और जो जो भी किसी भी तरह की बीमारी है उसका इलाज होना चाहिए।
जी चलिए, आप हमारे साथ बनी रहें। वर्णित गुप्ता इस वक्त हमारे साथ हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। वर्णित, ये बताएं कि यहां पर जो जवाब आया RML के जो मेडिकल सुपरिंटेंडेंट थे, उन वो कह रहे थे कि साहब ये ड्रग एडिक्ट हैं और इस तरीके से ये रोजाना का इनका काम है। यहाँ जो स्थानीय लोग हैं, जो बाहर लोग खड़े होते हैं, जो बाहर रोजाना के यहाँ पर आने जाने वाले हैं, इनसे आपने बात की? क्या वाकई ऐसा केस था कि जिसमें ये ड्रग एडिक्ट लग रहे थे? मेरी आवाज मिल रही है वर्णित आपको? लगता है मेरी आवाज नहीं मिल रही। डॉक्टर साहब ये बताएं, डॉक्टर अभिजीत, कि ड्रग एडिक्ट की बात उन्होंने कही, एक व्यक्ति का पैर टूटा हुआ है, उसके ऊपर प्लास्टर बंधा हुआ है, उसके हाथ पे स्लिप लगी हुई है जिस पर लिखा है कि मेडिको लीगल केस। एक व्यक्ति को पीलिया है, उसको बाहर वार्ड बॉय फेंक जाते हैं। इसमें ड्रग एडिक्शन कहां से आ गया? ये जो जस्टिफिकेशन दिया गया ये किस तरह का है?
ये जो है मुझे लगता है डाइवर्शनरी टैक्टिक है, क्योंकि यहाँ पे स्पष्ट आप जो कह रहे हो, हो सकता है ड्रग एडिक्ट होते होंगे, उसमें मैं बाद में आता हूँ, लेकिन यहाँ पे दो केसेस हैं। एक जिसने कहा मुझे एडमिट नहीं किया गया और पॉलिसी ऑफ नो रिफ्यूज़ल जो है इनके अपने वेबसाइट पे है, uh, मैंने अभी आने से पहले देख रहा था, and they have a policy of no refusal. दूसरी बात है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है अगर इमरजेंसी है आप किसी को रिफ्यूज नहीं कर सकते। तो यहाँ क्लियर जो है उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के आदेश और अपने ही सिटीजन्स चार्टर का उल्लंघन किया है।
जी
दूसरा जो एमएलसी टिकट है, तो वो व्यक्ति कभी अंदर था, वो व्यक्ति बाहर कैसे आया? जो चल नहीं सकता वो बाहर से, माने अंदर से बाहर कैसे आया?
जी
तो यहाँ पे जी जरूर, तो ये कैसे आया?
वो पानी पीने की स्थिति में नहीं था, लोगों ने सड़क चलते लोगों ने उसको पानी पिलाया।
तो यहाँ पे एक शिकायत सुनवाई की व्यवस्था होनी चाहिए। अस्पतालों में व्यवस्था कमजोर होती है, पेशेंट की समस्याएं होती हैं, लेकिन पेशेंट को कहने का कोई मौका नहीं।
जी लेकिन हम देखते हैं बड़े बड़े अस्पतालों में बड़े बड़े बोर्ड लगे हुए थे, होते हैं, पोस्टर्स लगे हुए हुए होते हैं जिस पर लिखा हुआ होता है कि अपनी शिकायत यहां पर दर्ज कराइए। कोई सुनवाई होती है वहां पे?
एकदम, मैं तो मैं खुद हैरान हूं, क्योंकि मैं पिछले तीन साल पहले ministry of health and family welfare का एक ग्रीवेंस रिड्रेसल कमेटी का सदस्य था। तीन महीने तक हम लिखते रहे कि कब इस कमेटी बैठेगी, और बिना बैठे उस कमेटी ने कुछ निर्णय ले गए जो कि कमेटी में मैं सदस्य होते हुए मुझे पता भी नहीं चला कि ग्रीवेंस रिड्रेसल मैकेनिज्म है क्या, क्योंकि हम पुश कर रहे हैं कि हमारे देश में हमें चाहिए मजबूत व्यवस्था, हमें चाहिए नागरिक के लिए उचित व्यवस्था। अब नागरिक के लिए उचित व्यवस्था के लिए अगर शिकायत सुनवाई की कोई व्यवस्था नहीं है तो हम जानेंगे कैसे व्यवस्था ठीक से काम कर रही है या नहीं।
जी जी जी
नए सरकार ने भी अकाउंटेबिलिटी की बात की है और मैं उम्मीद करता हूं कि ये अकाउंटेबिलिटी की जो बात है, जवाबदेही की जो बात है, इसको मजबूती से रखना जरूरी है।
जी चलिए, ये ये वाकई इसका जरूर इंतजार रहेगा।
और स्वास्थ्य में तो ये अत्यंत
वर्णित गुप्ता इस वक्त हमारे साथ हैं, हमारे संवाददाता बने हुए हैं। वर्णित, ये बताइएगा कि जिस तरह का जवाब अस्पताल प्रशासन की तरफ से आया वो हमने सुना, हमारे दर्शक भी जरूर सुन रहे होंगे। ये बताएं कि अभी इन जो मरीज जो हमने तीन ये केस दिखाए, इन तीनों का अभी क्या हाल है? क्या ये अभी अंदर हैं अस्पताल के?
देखिए, जब मैं मेडिकल सुप्रिंटेंडेंट से मिला हूँ अभी तो उनके पास जिसका पैर टूटा हुआ है, जिसका नाम राजकुमार है, उनको पहले तो उनको खबर ही नहीं थी। जब मैंने उनको कॉल किया तब उनको पता चला कि अच्छा ऐसे कोई केस आए हैं। उनका कहना था कि दिन में करीब 800 केसेस आते हैं, इसलिए हर केस पे टैप करना तो शायद थोड़ा मुश्किल है। तो जब मैं उनसे पर्सनली मिला तो उन्होंने, वो मेरे साथ खुद गए और उस केस को उन्होंने देखा, विनोद को, ओ राजकुमार को देखा उन्होंने, क्षमा चाहिए, क्षमा करिएगा। तो जब उन्होंने राजकुमार को देखा तो उन्होंने बोला कि ये ड्रग एडिक्ट का केस है, पहले भी ये दो चार बार यहाँ पे उपचार करवाने आया और ये भाग जाता है। मैंने कहा उनसे, मैंने, मेरा सीधा सवाल उनसे यही था, अगर भाग जाता है तो ये जिम्मेवारी आपके सिक्योरिटी गार्ड्स की होनी चाहिए कि पूरा प्रॉपर उसको उपचार मिलना चाहिए। अगर उसको भागने, उसको कैसे आप भागने दे सकते हैं?
जी, और दूसरे दूसरे मरीज के बारे में जिसको भगा दिया जाता है, चलिए भाग जाता है ये तो समझ में आता है कि वो भाग जाता है, लेकिन जिसको भगा दिया जाता है, जिसको लोगों ने देखा कि वार्ड बॉय आकर बाहर रख गए उसको, तो दिल्ली के अस्पताल का ये शर्मनाक सच हम आपको दिखा रहे हैं।
और फिर उसके बाद जब भी, और ये दो तीन बार हो चुका है, ये बड़ी आश्चर्य की बात थी।
तीन केस हमने आपको दिखाए किस तरीके से दिल्ली का ये बड़ा अस्पताल राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल मरीजों को बाहर तड़पते हुए मरने के लिए छोड़ देता है। हमारे संवाददाता वर्णित गुप्ता इस वक्त हैं और हमने आपको ब्रेक से पहले दिखाया अस्पताल प्रशासन का इस पे इस मामले में क्या कहना है। अस्पताल प्रशासन का ये कहना है, जो मेडिकल सुपरिंटेंडेंट हैं उनका ये कहना है कि कुछ ड्रग एडिक्ट होते हैं जो रोजाना इस तरह से आते हैं और फिर इलाज के दौरान ही भाग जाते हैं और दोबारा जब ज़रूरत पड़ती है वो इस तरह से यहाँ पर आ जाते हैं। वर्णित गुप्ता इस वक्त हमारे साथ हैं। वर्णित, बहुत सारे चश्मदीद भी आपके साथ हैं। अंदर वार्ड्स का क्या हाल है और किस तरीके से जो सुबह की घटना हुई, जिस तरह से यहां पर छोड़कर वार्ड बॉय स्ट्रेचर पर फेंक कर एक तरह से इस मरीज को भागे, क्या नाम है उस मरीज का?
देखिए, जो एक तो राजकुमार जिसके पैर में फ्रैक्चर है, जिसको स्ट्रेचर पे लेके गए हैं, मेरे पास इस समय ये श्याम नाम का व्यक्ति है, इनके ससुर यहाँ पे उसी वार्ड में भर्ती है जहाँ पे राजकुमार को रखा गया था। साथ ही साथ एक और जो व्यक्ति था जिस, जिसका, जिसके हमको नाम नहीं पता है, वो भी उसी वार्ड में था जिसके साथ, जिसके हाथ पे एमएलसी की स्लिप लगी हुई थी। आ, हम इनसे जानते हैं, ये खुद बता रहे हैं। श्याम, क्या, क्या मामला है और कैसे, कैसे ये लोग जो वार्ड है, वो जो वार्ड बॉय हैं, कैसे इनको लेके जाते हैं?
सर ऐसे है, बात तो ये ठीक है कि मानता हूँ कि किसकी गलती है, पर उसके पास तीन तीन बारी उसके प्लस्तर हुआ था, तीनों बारी उसने खोल दिया था।
जी।
खोलने के बाद तो फिर एक दिन दूसरे पहले एक कल के अलावा, कल क्या थी, शनिवार था इतवार था, शनिवार, शुक्रवार को, शुक्रवार को भी बाहर कर दिया था।
अच्छा, कैसे बाहर करते हैं, कहाँ से बाहर करते हैं?
कल प्लस्तर और चढ़ा,
मेन मेन रोड से लेके आते हैं?
अब ये नहीं पता है, कल तो पिछले गेट से कर गए थे बाहर, परसों की बात तो ये नहीं पता, वो बाहर था ये इस गेट से, गेट के पास नहीं इधर, हाँ इस साइड में था, हाँ हाँ वो सिक्योरिटी वाले खड़े रहते, ये वाला थोड़ी सी आगे था।
अच्छा, हाँ, ये इमरजेंसी सर्विस का जो गेट है, हाँ, अच्छा,
परसों की बात। कल जो कल पीछे से गेट खोला गया है वो इमरजेंसी गेट का छोटा सा गेट है हमारा शीशे का लगा हुआ है, वहाँ से खोल के फिर उस तरफ ले गए थे उसको।
तो कौन ले जाता है ये?
दो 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 हाँ दो दो बॉय दो थे अपने वर्दी पहन रखी थी अस्पताल वालों ने, वो ले गए थे।
अस्पताल के कर्मचारी होते हैं? अच्छा, आपने खुद सुना यहाँ पे इनके ससुर खुद उसी वार्ड में भर्ती हैं और ये खुद यहाँ पे बता रहे हैं कि दो वार्ड बॉय जो है पीछे के दरवाजे से जो मरीज है उसको बाहर निकाल देते हैं और सामने छोड़ देते हैं।
जी। चलिए
जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया वर्णित इस पूरी जानकारी के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद।
तीन तारीख से हम यहाँ पे है तीन तारीख।
कृष्णा तीरथ जी बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए आपका, और डॉक्टर अभिजीत आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद करते हैं कि ये पूरी रिपोर्ट्स सरकार में बैठे अधिकारियों ने, मंत्रियों ने, नेताओं ने, सभी ने देखी होंगी और कोई ना कोई जरूरी कदम उठाए जाएंगे, और जिसका जिक्र यहां पर हो रहा था कि जवाबदेह बनाने की जिम्मेदारी जरूर होनी चाहिए।